ये बहुत ही आसान और टेस्टी नाश्ता है। आज हम पापड़ पनीर बाइट्स बना रहे हैं। इसके लिए मैंने दो पापड़ लिए थे और उसे मैंने सेक दिया और उसके बाद उसे हल्का ठंडा होने के बाद उसका मैंने इस तरीके से चूरा कर दिया है। इसे अच्छे से एकदम चूरा कर दीजिएगा इस तरीके से। फिर मैंने दो चम्मच मैदा लिया था, उसमें मैंने थोड़े मसाले डाले हैं, जैसे कि नमक स्वाद अनुसार। उसके बाद उसमें मैंने आधी चम्मच गरम मसाला डाला था, एक बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें काली मरी का पाउडर डाला है और एक चौथाई चम्मच मैंने चाट मसाला डाला है इसमें। और फिर थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स करते गई हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा और ये देखिए ये पेस्ट हमारा तैयार हो गया। ये पेस्ट एकदम पतला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा मोटा बैटर होना चाहिए इसका। मैंने ये डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिए थे, इसके मैंने इस तरीके से टुकड़े कर लिए।
और फिर मैंने इस बैटर में अच्छे से पनीर को कोट कर लिया और फिर उसे पापड़ में इस तरीके से रोल कर दिया। ये देखिए, पापड़ इसमें अच्छे से कोट हो गया है। इस तरीके से मैंने सारे पनीर को इस तरीके से बैटर में डाला पहले, फिर उसे पापड़ में कोट किया। इस तरीके से करके मैंने ये अच्छे से सारे पनीर को इस तरीके से कोट कर लिया। ये देखिए, सारे पनीर इस तरीके से पापड़ में कोट हो गए हैं। अब मैंने इसे डीप फ्राई किया है। इसके लिए मैंने तेल पहले से ही गर्म करके रखा था
और ये पनीर जिसे मैंने अभी कोट किया था उसे मैं इस तरीके से डीप फ्राई कर रही हूँ। एक बार में मैंने इसमें पाँच से छः ही डाले थे। इसे एक बार डालने के बाद एक मिनट तक हिलाना नहीं है, उसके बाद इसे इस तरीके से हिलाना है। और ये देखिए, ये हमारे तैयार है पनीर पापड़ बाइट्स। आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इसमें जो भी चीज़ें डाली है वो सब घर पर आसानी से मिल जाती है और ये एक ऐसा स्नैक्स है जो आप कभी भी बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसे ज़रूर बनाइएगा, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी।